एक फॉर्मुला काफी है और सौ फॉर्मुला भी कम है तुर्य मैंने आपके काफी ताइम दिया आएरे पर काफी बैक्टिस करबाएं काफी कोश्चन्स की तो एक बार आप लोगे हैं कुछ से अनलाइज कीजिएगा और मैं आज आएरे के कुछ लास एक्जामपल्स आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हुआ ठीक है मैं आपको याद होगा मैंने एक लेवल टू नाम की एक फाइल बेजी थी मैं वसी फाइल को और फिर नाम कोश्चन्स के रहा हुआ असलिए कर लें डीरा जी अप्लीव अन्म्यूट कर लें जैसे की एक आप्मान मंग कोश्चन्स है उस आप्मान मंग कोश्चन्स के तरह नहीं बर रहा है एक बिनूमत क्या है इसको बावबर स्विच्च क्यों कर रहा है एक नंसों दीजिए रहा बिनों जी क्या आप आप इस पर टेलिफून भी कुछ ले आते हो मैं आवाज आ रही है आपको ओके आपने लिंक को कॉपी कहां पेस किया आप उसके इंटर नेक्स पुलों के कॉपी पेस करो कि आप में दिया है वहां पर सौफ्टर डाउन्ट जो होता है घौट के लिए उस पर खुलिया कि अब जाएए वहाँ पे software download होके रण और रण होगा आपके इसमें प्रॉलम है है इसमें Chrome में इसकान से प्रॉलम होगी है ठीक है तो में पास यहां पे column A में काफी numbers है ठीक है मुझे इस number में यह पता करना है कि कितने unique है और कितने duplicates है तो हमें क्या पता करना है कि कितने unique है और कितने duplicates है यह हमें यहां पे angify करता है इस color एक यह तो अगर हम normal देखे हैं कैसे angify करेंगे अगर computer की बात करें normal computer की बात करें तो उसके लिए हम लोग यूज करेंगे use करेंगे count if का इसी के अंदर काउंट करेंगे और इसी के अंदर काउंट करेंगे और नीचे देड्राइक करेंगे जो वन बाला है उसको हम काउंट कर लेंगे और जो आपका greater than one है उसको हम duplicate के लिए count करेंगे यूणी के लिए one count करेंगे वापस अंदर काउंट इप मैं लगा दो अता ही देता हूं कि यहां पर equal जिसको select कि बिनोजी internet explorer पर copy paste कीजिए ना internet explorer पर अरे आप मैंने क्या आप सुना नहीं है मैंने link को copy करके internet explorer पर बुला खुलने के लिए बुला हूं मैं मोजीला आपका support नहीं कर रहा है तो आप जो है internet explorer पर जाएए कि करके जो होता है न एक्सल के अंदर में इसमें अंदर में इंटरेट में उस पर जाएए आप ख्रोम मोजीला पर जिए ठीक है तो यह unique account के लिए होता है लेकि इसी को हम array के जरीए हम कैसे करें तो array के लिए हम करने के लिए क्या करेंगे यहां के लिए करेंगे यहां करेंगे हम पूरे को और select करेंगे एंड इसको select करेंगे इक्वल वन एंड वन देरिया इस पर हम डबल क्लिक किया है कर्दोल से चुल्ट है तो question है कि इसमें हमारे कितने unique है और कितने duplicate है ठीक है इस number में कितने unique है मतलब कि एक number एक ही बार क्या है और कितने ऐसे number more than one time है यह हमारा question था इसमें equal to one के दिये equal to one मतलब का जिसका count जो है one है इसमें unique है जिसका count one नहीं है वो unique नहीं है इसमें if condition लाना था माफ किज़ेगा if condition चोड़ी है कंट्रोल शिफ्ट एंटर है अब इस फाम्मुले के अवलेट कीजिए फिर देखिए software download नहीं हो रहा है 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 थे वह प्रोम पर जोइन कीजिए और वहां पर देखिए सिर्च टू डेस्टर बर्जन होगा उसको download के जिए है कि खुझेगा उसमें स्विच टू उसी में देखिएगा सुच टू डेस्टर बर्जन का option आएगा तो यहां पर यूनीक यहां पर दूब्लिकेट हमने क्या किया फॉर्मूला एविलेट करते काउंट इस क्या करेगा इस जितने भी नंबर से सारे नंबर्स का काउंट निकालेगा कि कोन more than one time है ठीक है more than one time है जहाँ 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 वान है वहाँ इस इक्वल करेगा है कि one है जहाँ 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 वान है वहाँ वहाँ आपको true आ जाएगा जहाँ जहाँ true है वहाँ पर one type कर देगा फिर sum क्या करेगा one को sum कर देगा तो result हमारे सामने आ रहे जाएगा लिपिन की समझ में आया है example यह सरु समझ में तो आ रहा है लेकिन equal to one वाला ही यह confusion दे रहे है और equal to one equal to one basic आप नहीं समझें इसको देखिए हमने लगाया formula की count if पूरे में इसको count करेगा तो यह क्या करेगा 70 कितना बार है दिखा दिया 54 कितना बार है दिखा दिया अब मुझे इसमें से निकालना है कि कितने यूनीक है कि हम क्या करेंगे one बार को सम करेंगे ना इसलिए इक्वल टू हमने बोला कि count का result इक्वल टू वन अगर हमें दुब्लिक यह formula मुझे दुब्लिकेट करना है कि वही more than one time कितने नंबर है तो उसके लिए आप हमें greater than one लागाना पड़ेगा ठीक है क्लियर है समझीव समझीव तो इस तरह से इसके इस्तमाल करते हैं आप चलिए कुछ और complicated formula के तरफ चलते हैं अब मेरे पास यहां पर नंबर दिया हुआ है एक टेक्स्ट और नंबर दोनों आपस में इस तरह से कमाईन है इसमें से मुझे सिर्फ नंबर को remove करने इसमें सिर्फ क्या करने है only for numbers को remove करने sorry माफ कीजिए extract करने ठीक है सिर्फ number को extract करने ठीक है ठीक है तो कैसे करेंगा क्या तरीका है करने इसमें में अलग करना हुआ तो कैसे करेंगे को कि इसमें जोरी नहीं की 20 में ही हो अलग अलग अब के हो सकते हैं ठीक है यहां पे अलग अलग हो सकते हैं पहले स्टार्टिंग में हो जाएगा या 20 में होगा या लास्ट में होगा वस मुझे इसमें से numbers को अलग करने है डिजिट को अलग करने है तो मैं एक छोटा डिजिट लिगता हूं ताकि आपको समझना आएगा यह हमारा साथ का है तो मैंने याद वह सबसे प्रहें लगाँगा मिट का अगर में normal basic concept में आपको बताओं तो सबसे प्रहें लगाँगा मिट का हम इसको select करेंगे कामा वही करले वाई के वहला system करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 7,8 7,6,7 तो इसने क्या किया साय नंबर को हमने अलग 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 सेल में रख लिया जिते भी नंबर्स हैं ओ साय नंबर्स को हमने अलग सेल में एस चेक कर लिया जी बुल दिया यह से डीजी देना पड़ता है या तभी वह अलब करता है एक दोड़ी नहीं हमने नहीं दना होता था अब यह यहीं इसना पड़ता है यह दिकास कर चुका हूं है सर एक हमें पहली आरे एक वाज में लिच्छ किया है कि आपको नहीं सुमिजमाएं कि अगर नहीं करना पड़ा तो वान इसमें टू अलग अलग फरम में लगाने पड़ते जैसे वी लुक अभी तब ने किया था वी लुक अभर है याद होगा उसके वाद मैं क्या करूगा इसको मल्टिप्लाइवाई वान या प्लस जीरो ऐसा कुछ करूँगा मैं इसा करने से क्या होगा कि जो टेक्स होगा उसकी विजल्ट अरॉर आएगा जो नमबर होगा वो नमबर यहां पे आजाएगा फिल मैं यहां पे लगाऊंगा formula each error का each error क्या करेगा अगर error हुआ तो true दे देगा अगर error नहीं हुआ तो false देदेगा चरह ब्लैंग का लगाए जी अपने यह ब्लैंग का formula लगा दिया error लगेगा तो false देगा फिल मैं यहां पे फार्मा लगाऊंगा match का match formula को बोलूँगा कि true को सर्च करें किसके अंदर इसके अंदर I am sure नहीं आपे फार्मा जी होगे तो hello मैं क्लास बें ले रहा हूं से मैं आप पाले हमें कॉल बेक करो उसी नंबर के इसमें आपका जो नंबर है और स्टार्ट कहां से यह पोजीशन हमें पता चलग या अब मुझे पता करना है यह खित्में डिजिट है आखिर में यह है कितना डिजिट इसके लिए मैं काउंट कि इस यूज किया और इस पे मैं देदिया फॉल्स तो पता चला कि यहां यहां तक आजिए निसका रहा हुआ मिर्याजी प्ली म्यूट किजिए आपके पीछे से म्यूजी का रहा है ठीक है तो हमें पता चला गया है कि मेरा नंबर स्टार्ट कहां से है और कितना डिजिट है तो इसमें मैं मिट का फॉर्मा लगाऊंगा मिट कॉमा फॉर्ड कॉमा थ्री यह हमारा नंबर अलग हो जाएगा इसको हमें एरे के फॉर्म में डालना होगा तो हम इसको टुक्रों में करेंगे पहला करेंगे इसको दुस्ता करेंगे इसको विनो जी क्या प्रोलम है आपके सिस्टम में आपका है क्यों क्यों नहीं पर मैंने जिर्ट कर रहा है आप कि वह जल्टी कैसे रोग तो दो अलग अलग करेंगे पहला हमारा मैच के लिए होगा दूसरा हमारा काउंटिफ के लिए होगा ठीक है फिर हम इसको आपस में कमाइन करेंगे तो टुक्रों में देए बहुत था सा कॉंप्लिकेटिव वामला इससे ध्यांस देख लिगा तो एले समझने से पहले आप कंसेप्स समझ लीजे ठीक है उसके बाद हम यहां पे इस एरयरा का फॉर्मूला लगाएंगे इस एरयरा का फॉर्मूला क्या करेगा यहां आपका नंबर होंगा वहां तो फॉर्स देगा और मैच क्या करेगा वाल सिसकी पोजीशन निकाल देगा उसके बाद again count if क्या करेगा false से उसका count निखाल लेगा कि कितने number of characters है that meet उसका the final lizards देगा तो चलिए इसको हम one by one करते हैं formula है match अब match के अंदर में हम लगाएंगे false को match करना false को match करना है किसके अंदर तो each error each error में mid में हमने select किया इसको और row number यहाँ पर row number हमने row number दिया indirect के साथ and कौन कटाने ट लेन अगार जिरो प्रेट में अगार दिया एंदर किया जाएंद कॉमा पूर आएंद कॉमा जिरो आएंद में मंटिपलाइवाइवाई वन ने किया हुआ है इज मीड का जो रिजल्ट है मीड के रिजल्ट में हमें मल्तीप्लाइवाई वन करना चाहिए था क्वाइव कंट्रोल सेंटर रिजल्ट फोर आ गया अब दूसा ये समझने है आपको लतीव जी दत्ता जी हाँ हएए हैं अब दूसरा पार्ग निकालना है काउंट इस में काउंट नीगा जाए किया कितने इसके काउंट है कौन काउंट टीर निगा रहा रहा है क्योंकि काउंट इफ और को सपोर्ट करते हैं तो मैंस तो चलब आरे सेप्ट नहीं करता है इसको मैं दूसरे तरीके से में करना होगा दूसरे तरीके से मतलग की जो इज एरर आप दिख रहे हैं इतना तो इसका होगा ही होगा यह पार्ट को में है तो मैं इसको पॉपी कर लेता हूँ दैन मैं करता हूँ कि इफ यहाँ सम इफ एक्वल तो फॉल्स तो वाल फिर कंटोल सिफ एंटर कंटोल सिफ एंटर वन क्यों आ रहे है कि यहां एक कॉमा पर गया हूँ पलतू में इस खारें देशा रहा है कंटोल सिफ एंटर थी आ लिए फिर यहां पर हम प्रामुला लगाएंगे मिड का मिड में हम टेक्स्ट इसको कॉमा स्लेक्ट करेंगे और इसको अब हो सकता है कि इससे बेटर फार्मूला भी हो लेकिन मैं ही युज किया इसी चीज को चेक्ट किया ऐसे डिसांस करेंगे इससे बेटर वह रहा तो इस तरह से हम एरे को एवलेट करते हैं एरे को इसी तरीके से हम यूज करते हैं ठीक है एक सकंद देजिएका सर एक सकंद मुझे ओके तो एक जाम पर समझने आया ना आप लोगों को में पूछा आ था एक जाम पर समझ में आगया ना आप अगला कोश्चन यहां पर यह है कि हमारे पास इस डिटा है यह तो नहीं बताने एक जाम पर में कि बता दिया आपको मैंने नहीं बता दिया इसा हमें करना है जो हमां दिख रहा है जो इसे इमांट को मुझे संद करना है ठीक है अच्छा इस तरह हो आप संद करने का हमारे पास कोई कंडिशन नहीं बन रहा है condition क्योंती बन रहा है क्योंकि यहाँ पर amount लिखा हुआ है यहाँ पर total लिखा हुआ है टाई पर MRP लिखा हुआ है ं तो हम कोई conditions नहीं दे पा हुआ है कोई उस नतीजे पर हम ही पहुँच पा रहे हैं कि यहाँ पर माने कि हम total कैसे करें सुनगा है तो आपको पताए कि एक्सल बिना किसी कंडिजिन्स से चलता नहीं है कोई ने कि कंडिशिन तो देना यह बढ़ता है तो इसमें एक समानता है जो हमारा इमाउन्ट है विए हर 39 एंगल भल्य कि पहला नहीं में दूसरा आइडी है तीसरे अमांट है इसको संग कैसे गरे तो अगर मैं बात करूं कि अगर मुझे मेनूल करना हो हम एरे यूज नहीं करते हैं बिना एरे एक हम करते हैं हमें क्या करना पड़ेगा हमें यहां करना पड़ेगा करना पड़ेगा सबसे पहले मैं यहां पर फॉर्मॉला लगाऊंगा रो का रो फॉर्मॉला रो के जगे मैं रोज लगाऊंगा ठीक है रो मैं कब लगाओंगा जब मेरा डेटा स्टार्टिंग से है तो मैं रो लगाओंगा स्टार्टिंग से नहीं है तो रो लगाओंगा तो रो क्या करेगा एक स्क्वेंस नंबर मतलब कि रो नंबर शो करेगा तो यह रो नमबर शो कर रहा है एक फॉर्मॉला में पास निकालता है मतलब कि शेज पर निकालता है तो आपने तीन से भाग दिया तो उसका सेज पर निकाल गया और जहां पर जीरो आया वह क्या है में आपनी से बहुता है त्रुछदू हरो रिम्तुल कि इस था है तुस स्ट तुसक्रेशूलों कोुछ नहीं थायों नहीं है अचिंस विस पर दो इवस्क्राइब धन्टीकरण करेदा कि पर गिज्फ we एए seven भी वि ti आ गहाद दूसम में में म नु én में में म आ से multiply हो गया है तिनका multiplication है और हमें 0 वाले को ही sum करना है तो मैं यहाँ पर journal sum if लगाऊँगा और बोलूगा कि इसमें 0 वाले को sum करो इस पर हमारा sum आ जाएगा 1712 यह हमारा manual concept है मतलब क्या करना है कि हर किसी के row number को mode से हमें 3 3 का multiplication निकाल रहा है जहां उसका 0 आ रहा है वहाँ पर हमें उसका total निकाल है ठीक है अब चलिए इसमें sum करते हैं हम यहाँ पर लिखेंगे equal sum then if if के बाद हम देंगे mode mode में हम देंगे row और row में हम पूरा data स्लेक्ट कर लेगे और common angle 3 equal to 0 तो हमने इसको स्लेक्ट कर लिए अब कंटोल सिफ एंटर एरे जल्ट आगे है एक काम कैसे करना है इसको देख लीजे क्वा हम एवलेट पर जा रहे हैं row हमने आप ए रोप देख लिया हमने रोप क्या है हमारा जिदे नंबर रो आगिया फिर मोड क्या करना है इसका मोड निकाल रहा है वहां पर निकला था फिर इफ क्या करना है एक कोल टो जीरो करना है जहां जहां जीरो है वहां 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 ट्रू आ गया जहां जहां ट्रू है वहां वहां क्या किया इफ ने उसकी बैलूर ही बज़न कर दिए थिके 64, 34, 34, 64 तो जो काम आरे इसी चीज़ के लिए मज़ूर है कि जो काम आप इतने सारे सेल्स में ना कर सके वो काम वो एक एक सेल्स में कर दिलता है अधिक लिए पूछे लो कि सरे क्वेश्ट था जैसे अभी हमने आइपने वो एंड से जुड़ा है एक नमबर देखना ने एक नहीं वाइव वह एंड परसेंट से है अभी जो हमने किया था अभी जैसे हैं तीन चार हेडिंग है ठीक है जैसे आपने नाम ले लिया वाली शीट होना जो जिसमें हम कर रहे थे ठीक है जैसे नाम है एडी है अगर मैं कंपनी के उस भिहास में बात कर रहे जैसे कंपनी नेम है वेब साइट है और परसन के नाम है तो यह हैडिंग होगी इस में काम कर रहा हूँ आगे पीछे उसने कर दिया। उस ने किय आगे पीछे कर दिया। तो मतलबिए इसको है φाइड सकते हैं। कीसी फॉर्मुली के प्रामुला सम्वेस्ट ने इसलिए इसने और कोई और एक कोई फॉर्मुला प्रामुली अधर और आधर तोई होगा अनुग है फॉर्मुला कल्कुलेशन के लिए होता है जैसे मैंने जैसे हमने आज कहसे मैंच और क्याई मैंफ। अरी है मैंच केया ह। जो आप बोलना है के और हुँटा दिक्रत होई ही तो आप अगर and pay करना चाहते हैं और की reconciliation करना चाहते कि आपके आपकी डेता और आपके जो फ्रेंड ने है उसका धा प्रॉपर अलग अलग हो गया है इसके बीच में गडिकन करवाना है कॉला बुल्टा सिधा है उसके में मैच ऑपसेट में राक हमक कर लेते हैं लेकिन जहां के आपसाइट और क्या बोलते हैं मैच को तो लग गया लेकिन इसमें हमें एक चीज और करना होगा ना जैसे फॉर् अब कुछ लोग यह जानते हैं कि आरे को और ज्यादा कैसे सिखा जाएं तो देखिए एक बुक है जिसको आप लेके आरे को और ज़्यादा स्विख सकते हैं अगर आप एरे में और ज़्यादे बढ़ना चाहते हो तो आपको एक बुक है कंट्रोल सिप्ट एंटर जो की आई थिंग हजार देखिए पांसों की आज चुपे के आसपास है उसको आप मगा सकते हो और उसके जरीए आप सिख सकते हो कंट्रोल प्लास कंट्रोल प्लास सि प्लास एंटर जड़ोक है डाउनलोड होता है नहीं है डाउनलोड नहीं होगा है इसका स्वाप को भी नहीं है कंट्रोल सिफ्ट एंट इसको मागाना पड़ता है इसमें इसने बहुत सारे इसके क्या बोलते हैं यह यूज करेंग गांपल्स है और उसने सब टोटल बगरा का यूज को बताया गया है उसका इस्तमाल कर सकते हैं गुगल प्ले पे भी इसका जो है ना इसे गुगल आप दानलोड तो नहीं कर सकते हो बडियुक गुगल किसमें गुगल बुक होता है ना तर एक आज हेल्प भी चीह दामनी तो दो मिंट मिलब लएगा आप खांप हालो हाँ बुलिए हालो डेटा जड़ा आप इसमें डाल जड़ा अमरे लिंक टेशन एक आपक्यों प्रगामिक चेंज वर्क कर दिया पूरी हो गया आया अब जो है आपको यह जो है वीडियो लिंक मिल का जाए करेगी है सब्सक्राइब मेरे से कुछ नहीं मिल रहा है मुझे और सारे वीडियो अभी तक कि जो पूरी जितनी भी क्लास हुई है और सारी क्लास की वीडियो में अप्लोड कर लिया है और आपको आप में बात तो सुनिये तुडी मैंने सारी में जितने भी एह ना मतलब कि वीडियो है मैंने यूटू प्राइबे पे डाल दिया है तो इसी शेला है जाएक तो आप ने सिर्फ यूटूब फ्राइबे पर चली जाएगी तो आच डाउनोड आंज बाइसी से कर लोगे ना आपने सिर्फ य्टिटी से बताया थे देना सिर्फ मुझे वाईटी से भी नहीं हो रहा है कर सकते हैं हाँ वाइडिटी में जाओ और लिंक कोफी केस्ट करो डाइब की प्रसिंपल्स है सर अलो अमोली अरे अगवार ने बंद गरने से पले मिलाएक एक्षन सीट देख लेना है ओ फिस को प्रोजेक्टियं कल समीट करना है वो गया पुरे कम्पेट पर सोड़ा से रहे गया तो फुछ क्वेरी है दिख लेएड वाला एडिटा बैटा लो लो ने को अलो एक जो सरी यह है मेरा प्रोजेक्ट देखिए आप लोग सरी यह ना कुछ मारे मुदब टेनेंट का हुआ है जो पेमेंस डिटेल है जो मारे मुदब लोग इसमें क्या है मैंने सीट डंप फाइल में है डंप से हमने यूनिक प्रोपटियर कोड निकाले बाई फॉर्मूला ओके उ इसको पाइए खाए है टि अधा है कि अखके प्रोपटियर को आप निकालें खाष्च का अधक तो लेकिन जब मैं इसको रिफरेस कर रहा हूं तो यह जो यस वला अमांट है और नुवला अमांट है एक ही में एड हो जा रहा है यह बाइफर्रकेट कैसे हो गए एक में तो आपने एक में करसे लखिए पे है ना आपका लगा हुआ है यह देटा यहां से लगा हुआ है यूनिक से नहीं आपने पे लिए रखा ना नो इसे स्कॉल कीजिए एक वाट आप यहां पर सब्सक्राइब यहां यहां पर लेकिन जो आ रहें पर मिनना है कुछ कर्णिशन है इसका यह के लिए यहां पर आप यहां पर अब चलता है आपका यहां पिवट लगा हुआ है उस समय आपके देटा में यहां था लेकिन अब आपके देटा में यहां नहीं है , जैसे आप refresh करते हो data, आप आप चेंज हो जाता है, दूर्म में म yo जो जाता है, अब data में आप yes हो जाएगा, आप no yes हो जाएगे, आप yes proceeding, पर्साग… नीके बादब डिधे, वही वह प्रोर्ल्म है वही प्रोब्लम है जो आप प्रोर्लम लगा था उस समय कुछ और डेटा था तो देटा जैसा दिख रहा है तो आपको डेटा जैसा नहीं ख़ीज़ आपको आपने याँ लोगा वह नहीं यहां पर यहां पर देखिए कॉलन है तो पुरा डॉल्ट में क्षैने किया देखेगा आपको तो आपने लगाया है उसमें प्रॉलम है उसको आप सही करें अब फॉर्मॉला क्या है तो आज स्टडी करना बने ऐसे एक दिरे में नहीं बता सकता ना प्रवां बता प्रवर्व ही बनीश यह खी प्रवर्म प्रवर्य किया प्रवाइ किरी कि पीवोट कि रिमूव क्या से करते हैं यह पीवेट लगा होते हैं पर जिन मैंने पेश्ट रिमूव कैस होता ही जो सब्सक्राइब करें अगर आप ने पिवट लगा रखा है और पिवट को रिमूव करना पिवट हट जाए तो पूरे सीट को आप कॉपी किजिए उसी की ओपर वैलू पेस्ट कर देजिए आप कपी वर्ट रिमूव हो जाएगा ठीक है ठीक है यह आप अपसा ही क्या पूछ आप लोग हलो सर जी कैसे कैसे डाउनलोड करेंगे बतानों आप सर डाउनलोडिंग में यूटूब पे जो लिंक आपको आएगा उस लिंक को कॉपी कीजिए और वाइटीवी नाम का एक सॉफ्टर है जो कि सिफ डाउनलोडिंग यूटूब के वीडियो को डाउनलोड तो सर मैं समझी है लेकिन सर लेकिन हम आपके पास हमको कैसा प्ता रहा गया है यह हमारा वीडियो है वह आपको आप वीडियो अप्लोड करें और आपकी मेल आईडी मेंसल कर दिया है जैसे वह अप्लोड होगी आपके आपके मास अप्लोडिक मेल लाजाएगा अभी तो देख लिए अभी आदा यहन्ते में आपको कुद बखकुद मेल आजाएगा यूटूब डॉटूब को तकार से अप्लोडिक मेल लिए अप्लोडिक में लगा रहा है दूसरा सिस्टम पिछले मतर की एक हपते से ही काम कर रहा है मेरा जो है 600 GB का डेटा डाओ अप्लोड कर रहा है अप्लोड होगा और बैच बाइबाच सबको मेल चली जाएगी एक बार मेल आगके बास यूटूब से आएगा 10-20-50 से मेल आएगी सारी क्लासिस का लिंग होगा